Bihari style बनाएँगे prawn masala. इसको चिंगरी बोलते हैं बंगाली में और हम लोग में झींगा बोलते हैं, झींगा मछली। तो इसको सबसे पहले साफ़ कर लेंगे। तो जो भी इसके विंग्स विंग्स निकले हैं उसको निकाल लें और उसके बाद अगर बहुत ज़्यादा हार्ड शेल है तो उसको निकाल लेंगे और थोड़ा कम हार्ड है तो उसको रख सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं बिना निकाले। तो ये वाले प्रॉन्स मीडियम साइज़ के थे तो हमने बस ऊपर का ही थोड़ा सा जो हार्ड था शेल वो निकाला और नीचे वाला जो था उसको नहीं निकाला, उसको छोड़ दिया। और इसी तरीके से सारा साफ़ कर लेंगे, निकाल लेंगे सबको। और फिर उसके बाद सबको अच्छे से पानी में धो लेंगे, तीन चार बार अच्छे से इसको धो के फिर इसको निकाल देंगे किसी प्लेट में। और उसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और डालेंगे इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर। तो इसको फ्राई करेंगे, उसके बाद बनाएँगे। तो हल्दी और नमक मिलाकर अच्छे से थोड़ी देर के लिए रख दें और उसके बाद इसका मसाला प्रिपेयर कर लेंगे। तो सेम मसाला है जो उस दिन मैंने मछली का वीडियो डाला था तो वही है। तो इसमें भी वही लहसुन, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, ब्लैक पेपर और जीरा का पाउडर और इसमें डालेंगे लाल मिर्च और सरसों और इसका बना लेंगे स्मूथ सा पेस्ट। फिर डालेंगे कढ़ाई में सरसों का तेल, अच्छी तरीके से इसको गर्म कर लेंगे। जब धुआँ निकलने लगे तो इसमें डालेंगे सरसों, जब अच्छे से स्प्लटर होने लगे फिर उसके बाद इसमें डाल देंगे प्रॉन्स और प्रॉन्स को थोड़ी देर के लिए हम इसमें डालकर फ्राई करेंगे और प्रॉन्स बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं और बहुत जल्दी कुक भी हो जाते हैं। तो इसको बस पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे और फिर उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे जो मसाला हमने बनाया था इसका, वो वाला। और उसी मसाले में थोड़ा सा टमाटर भी ऐड कर दिया था। और यूजुअली मछली में टमाटर डालने से मछली का टेस्ट थोड़ा अच्छा इन्हेंस होता है। तो मसाला डालने के बाद इसको फ्राई कर लेंगे थोड़ी देर के लिए। जब अच्छे से इसका जो मसाला है वो पूरी अच्छे तरीके से पक जाए और ये पूरा ऑयल निकलने लगे, फिर इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो मसाले में थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे क्योंकि हमने फ्राई करते वक्त बस मछली में डाला था उसके हिसाब से, तो थोड़ा सा और डालेंगे। और जब इस तरीके से पक जाए पूरा मसाला अच्छे से, ऑयल और वो सेपरेट हो जाए, फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। और आप चाहे तो थोड़े से छोटे छोटे पीसेस आलू के कट करके इसमें डाल सकते हैं फ्राई करके, वो भी बहुत अच्छा लगता है इसके साथ। तो इसमें ऐड करेंगे पानी और खुला ही इसको छोड़ देंगे, ढकने की ज़रूरत नहीं है, पक जाएगा जब अच्छे से ग्रेवी थिक हो जाए इस तरीके से तो ये रेडी है। रोटी के साथ, चावल के साथ बहुत अच्छा लगता है। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।